नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शौमनाद ब्लाकशाओड मैं आपका शुवागत करता हूँ आज का वीडियो में आपको बताएंगे कि आपका जो एंडरोइट फोन है उसमें अननसेसरी फाइल जितने सारे है आपका जैसे system cache है, app cache है, duplicate files, photos, junk file, communication clean जैसे आपका incoming, outgoing calls बहुत सारे list होता है ना इसको भी आप delete कर सकते हो जादतर होता है browsing data भी काफी सारे जम जाता है तो आपका phone जो है slow हो जाता है तो इसको कैसे clean कीजिएगा इसको दो तरीके से आप clean कर सकते हो एक है manually, आप जाके apps में जाके cage clean करना पड़ता है, cage को clear कर सकते हो जैसे settings में जाके app में ठीक है और दूसरा जो option है, वो है बहुत सारे app है, जो की one click cleaner है जो आपको जमिला पर नहीं, मतलब हर एक app पर जाके आपको cage clean करना नहीं पड़ेगा तो सबसे पहले आपको manually तरीके से cage clean करना पड़ता है, वो मैं बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको settings पर जाना है, settings open हो जाएगा, उसके बाद आप apps पर जाईए या apps manager जो है, उस पर चला जाईए मेरा system थोड़ा slow है, मतलब phone थोड़ा slow है तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे app यहाँ पर भरा पड़ा हुआ है, तो chrome browser में जाते हैं, कोई भी एक app को open कर लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हो install updates, जितने सारे नए update आता है वो भी आपका काफी भर जाता है जैसे ज्यादा तर देखिएगा, facebook का जो volume होता है, वो काफी ज्यादा हो जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे cage, cage जो है आपका 88 kb, इसको clear पर क्लिक करने से यह घट जाएगा, यह 28 kb हो गया, तो यह cage घट गया, यह हर एक app में ऐसा cage जमा हो जाता है, कुछ भी क 8 kb, तो इस तरीके से आप हर एक app में जाके आप अपना जो आपका unnecessary files है, वो delete कर सकते हो, cage को delete कर सकते हो, यह गया आपका manual तरीका, अब आपको कुछ app के बारे में बता दें, आपको app के बारे में बता रहे हैं, कौन सा best app है, best 5 app मैं recommend कर रहा हूँ, जो कि देख सकते हो, best 5 app पूलोड करके रखा था, cleaner folder में, सबसे पहला नमबर पे जो recommend करना चाता हूं, वो है system android cleaner, यहाँ पर आप देख सकते हो, यह पहला नमबर पे है, s-cleaner, यहाँ आप देख सकते हो, यह वाला है s-cleaner, तीसरा नमबर पे मैं रखना चाता हूँ, आपका app cage cleaner, यह जो है, यह है app cage cleaner ओके चौथा नंबर पे do speed आपको सभी को पता है do speed ये है और पांचमा नंबर पे है 360 security ओके तो ये गया app का list अब सब को open करके आपको दिखा देते हैं कि कैसा है क्यों best 5 में इन app को रखा हूँ ओके तो सबसे पहले जो switch take को open कर लेता हूँ ओके देख सकते हो ओके यहाँ पर आप देख सकते हो पहला जो option है junk file file explorer duplicates battery battery no charging hidden files and hivernite game speed app app manager notification setting more ओके तो आपको बात चल रहा है यहाँ पर junk file unnecessary files को delete करना duplicates file भी यहाँ पर आप detect कर सकते हो उसलिए मैंने इसको best मतलब सबसे पहला नंबर पर रखा हूँ junk file junk file पर just click करने से ही आपका यह calculate करने लगेगा कि कहाँ पर कितना आपका junk file है temporary files है APK file unused folders और largest files है ओके तो यह हो गया देखिए temporary files 40.5 MB दिख रहा है यहाँ पर detect कर लिया है external application cache है देखिए 19 MB temporary files है आपका 40.5 MB APK files 206.9 MB है यह बहुत सारे है उसके बाद आप यहाँ पर clean now पर जैसे ही click कर दीजिएगा यह clean हो जाएगा तो यह बहुत simple सा है हर एक app पर जाना नहीं पड़ेगा इसलिए इसको बहतर बहुलता हूँ क्योंकि एक app आपका जितने सारे app है सबका जितना cache file है वो delete हो जाएगा ओके तो यह गया अब दूसरा जो option है यहाँ पर duplicate file duplicate photos, file जो भी है क्योंकि बहुत सारे folder में होता है गया WhatsApp में भी एक picture है वो ही picture आपका messenger में भी है तो आपको find करके आप delete कर सकते हो phone boost भी है यहाँ पर phone boost पर click करके phone boost आप boost कर सकते हो ओके तो यह गया इसका पहला app app number one ओके दूसरा जो app है see cleaner, see cleaner second पर रखता हूँ काफी अच्छा app है, काफी जाने माने app भी है, इसका जो rating है 4.5 है इसका जो interface है बहुत ही simple है, just आपको analyze करना है और clean कर लेना है यहाँ पर देख सकते हो, one hour पहले ही मैंने click कर, मतलब सारी मैंने clean कर चुका हूँ, ओके तो फिर से analyze करते हैं cage detecting कर रहा है, one apps 76 kb two apps, 200 kb ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हो की cage file जो है 1.52 mb detect किया है, download file 131 mb किया है, apk 6 file है 168.22 mb का है, bluetooth folder जितने जारे है, empathy folders है thumbnail cage है, process call log यहाँ पर call log भी detect कर लिया है तो यहाँ पर आप call log को भी आप delete कर सकते हो, मतलब clean कर सकते हो इसलिए मैंने इसको second position पर रखा हूँ तो आपको analyze जैसे हो जाएगा उसको clean कर दीजिए, तो आपको यह जंजट नहीं होगा जैसे manual तरीके से आपको हर एक जगा पर जाना पड़ता है यहाँ पर आप देख सकते हो cage 152 mb एकदम clear कर दिया है call logs जो है, वो भी zero कर दिया है तो दूसरा app भी हो गया अब तीसरा जाते है, app cage cleaner cleaner पर जाते है, app cage cleaner अपर phone तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह detect कर रहा है junk files, system cage, junk files यह है आपका system cage है system cage 20 mb यह detect किया है clear all पर क्लिक कर दिजिए, यह clear हो जाएगा यह clear हो गया अब junk file में जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो do battery saver and use the browser यह काफी, use the browser काफी बड़ा app है तो इसलिए यहाँ पर delete मांग रहा है तो इसको delete कर सकते हो, अगर नहीं जरूरत पड़ा तो, ओक तो आज का वीडियो यहीं तक, thank you for watching अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो like करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, अगर आपको नहीं पसंद आता है तो dislike भी कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरा चैनल को subscribe कर सकते हैं subscribe button पे click कर लिजिए और bell icon को जरूर प्रेस कर लिजिएगा इससे मैं जैसे ही वीडियो को अपलोड करता हूँ तो आपको notification मिल जाएगा ओके तो मिलते हैं next वीडियो पे टाटा